नमस्कार, Nirala Construction के एक और नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ fly ash brick के बारे में चर्चा करना चाहता हूँ। क्या इसका रेट है, किस तरीक़ा से इसे बनाया जाता है, क्या इसका फ़ायदा है, इसके बारे में, में हम लोग जानेंगे। तो जैसा कि आप यहाँ पे भी देख सकते हो, एक बनता हुआ घर है और इस घर में ज़्यादातर जो ईंट का प्रयोग किया गया है वो fly ash brick है। आप इजीली यहाँ पे देख पा रहे हो। ज़्यादातर लोग आजकल लाल ईंट के मुकाबले में fly ash brick की तरफ अग्रसर हो रहे हैं। यहाँ पे भी आप देख सकते हो एक घर बनाया जा रहा है जिसमें fly ash brick का उपयोग ही किया जा रहा है। अब जान लेते हैं कि आखिर ज़्यादातर लोग इस ईंट के प्रति इतना अग्रसर क्यों हो रहे हैं, क्या इसका बेनिफिट्स वगैरह है और क्या इसका price है। दोस्तों, आपको सही तरीक़ा से सही जानकारी दिया जा सके इसलिए मैं आप लोग के लिए डायरेक्ट फैक्ट्री में आया हुआ हूं और यहां से आप लोग को दिखाता हूं कि किस तरीक़ा से ईंट बनाकर यहां पे रखा गया है, क्या इसका price है, क्या इसका बेनिफिट्स है। पहले जान लेते हैं इसके बेनिफिट्स के बारे में। तो देखिए, सबसे बड़ा इसका बेनिफिट्स ये है कि ये जो आप देख रहे हो जो fly ash brick है, इसका साइज़ को लेकर बहुत सारे लोगों को नहीं पता है। तो देखिए, ये जो साइज़ है, बहुत सारे लोग मन में ये भी डाउट होता है कि क्या ये लाल ईंट के मुकाबले थोड़ा छोटा है। छोटा बिल्कुल भी नहीं रहता दोस्तों, सेम साइज़ रहता है। आप इसलिए यहाँ पे देख भी सकते हो। और इसका फ़ायदा ये है कि जो इसका कोर होता है, देखिए चारों तरफ से मैं आपको घुमा कर दिखा देता हूँ। ये जो कोर होता है बिल्कुल आपको नीट एंड क्लीन और बिल्कुल आपको स्ट्रेट नज़र आता है। देखिए बिल्कुल सीधा नज़र आता है, जिसके कारण आपको प्लास्टर करने में बहुत ज़्यादा जो मसाला है उसका खपत नहीं होता है। साथ में जोड़ाई के साथ भी उतना मसाला आपका नहीं लग पाता है, क्योंकि जब लाल ईंट का जोड़ाई करते हो तो आपको पता है लाल ईंट इस तरीके से सीधा नहीं रहता है, तिरछा रहता है, टेढ़ा रहता है, तो उसमें आपको ज़्यादा मसाला खाता है। उसके साथ साथ इसका फ़ायदा ये भी है कि अगर जब गर्मी आप ऐसा जगह पर रहते हो जहाँ पर ज़्यादा गर्मी होता है तो वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा अंदर जो हीट है वो ये अपने आप अंदर में नहीं लेता है, जिसके कारण जो आपका घर होगा उतना गर्म नहीं रह पाता है। थोड़ा आपको राहत उसमें भी ज़रूर मिल जाता है। रेट के बारे में अभी हम लोग चर्चा तो करने ही वाले हैं। तो इस तरीके से बनता हुआ fly ash brick है, जिसमें आप लोग को डायरेक्ट फैक्ट्री से दिखा रहा हूँ, ये आप इजीली यहाँ पे देख पा रहे हो। तो देखिए इस तरीक़ा से अगर वज़न का भी बात कर लिया जाए तो जहाँ पे एक लाल ईंट आपको चार के जी के आसपास में वज़न आता है, इसका वज़न की बात किया जाए तो दो से ढाई के जी के आसपास में वज़न आपको आता है। तो यहाँ पे आपको ये बेनिफिट हो जाता है कि जब आप फ्रेम स्ट्रक्चर बनाते हो और वहाँ पे इस ईंट का प्रयोग करते हो तो यह आपके लिए और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाता है। इसीलिए ज़्यादातर अपार्टमेंट में आप लोग देखते होंगे तो fly ash brick या फिर जो खोखला वाला हमारा ब्लॉक आता है, जिसे हम लोग AAC block बोलते हैं, उसका इस्तेमाल किया जाता है। तो देखिए इस तरीके से आपने जाना कि किस तरीके से फ्लाई ऐश जो ब्रिक है उसका साइज़ रहता है, क्या इसका बेनिफिट्स है। हालांकि इसका कुछ नुकसान भी है जिसके बारे में मैं आप लोग को स्पेशल वीडियो में बताऊंगा कि इस ईंट का क्या नुकसान है, क्योंकि आपको पता है कि जो धरती पे जो भी वस्तु है या चीज़ है उसका दो पहलू है, एक तो है फ़ायदा और दूसरा नुकसान भी है। तो नुकसान के बारे में भी हम लोग आने वाला वीडियो में जानेंगे। अब जान लेते हैं साइज़ के बारे में और इसका रेट के बारे में। तो साइज़ मैंने बताया कि बिल्कुल लाल ईंट के समान ही इसका साइज़ है। तो अब जान लेते हैं इसके रेट के बारे में। हमारे यहाँ जो लाल ईंट का कीमत है उसका एक ईंट का कीमत सात से नौ रुपये के आसपास में है, जबकि fly ash brick का कीमत चार से साढ़े चार रुपये में आपको एक ईंट ईजिली मिल जाता है, आपको बिल्कुल साइड तक पहुंचाते हुए। तो अगर बात किया जाए कंक्लूज़न का, तो रेट के मामले में बिल्कुल लाल ईंट के मुकाबले इसका रेट है वो आधा है। अगर आप पूरा घर में इस तरीके से इस्तेमाल करते हो तो आपको ईंट में लगने वाला आधा पैसा तक आपका बचत है वो हो सकता है। याद रहे, मैं किसी चीज़ का प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, बल्कि आपको फैक्ट बात है वो बता रहा हूँ। तो देखिए इस तरीके से आपका पैसा है वो बच सकता है। हो सके लाल ईंट का कीमत आपके यहाँ थोड़ा कम हो, क्योंकि लाल ईंट का कीमत है वो जगह पे हर डिस्ट्रिक्ट और जो स्टेट रहता है उसके अनुसार ऊपर नीचा होते रहता है। तो आपके आपके पास दोनों ऑप्शन है, आपको जो मर्जी है उस ईंट का आप प्रयोग कर सकते हो। मेरा काम है सही जानकारी देना, मैंने आप लोगों को तक सही जानकारी पहुंचा दिया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। रेट याद रहे, चार से साढ़े चार रुपये के आसपास में एक ईंट का कीमत है। इसमें बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूज़न हमेशा रहता है। अगर आप Nirala Construction का रेगुलर व्यूअर है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे घर बनाने से संबंधित वीडियो मिलता रहता है और आने वाला दिन में भी मिलता रहेगा। तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Thank you so much.